क्या नहीं टैक्स नहीं लेती है सरकार?
चलिए ये
बिहार सरकार टैक्स नहीं लेती है? केंद्र सरकार टैक्स नहीं लेती है?
अच्छा अच्छा पढ़िए, चलिए
आप सीधा प्रश्न है, टैक्स घटा रहे हैं कि नहीं घटा रहे?
है कि बढ़ने से थोड़ा सा आंशिक प्रभाव पड़ता है।
गई।
सुनिए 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 सुनिए,
अब खाली छपने के लिए भाषण दे रहे हैं, पूरा जो सवाल है पूरे सदन में पड़ा हुआ है।
अब दूसरे प्रश्न का उत्तर।
ये तो ये तो कार्य संचालन नियमावली के विपरीत है।
स्वयं कहा है, स्वयं एक्सेप्ट किया है कि रोज अखबार में देखता हूं कि कीमत बढ़ रही है।
ठीक
माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक्सेप्ट किया है और ये
ठीक है, बैठिए, आगे
पूछिए, बातें
कह रहे नहीं बढ़ा है।
आगे बाद में
ये, ये तो तरीका
दूर तक चली जाएंगी।
बाद में चलिए
नहीं है। अपने मुख्यमंत्री का तो फॉलो करिए।
सभा
माननीय,
ये उत्तर संतोषजनक नहीं है, ये उत्तर संतोषजनक नहीं है, ये असत्य
देख रहे उसी पर चर्चा कर रहे हैं पिछले पांच मिनट से।
सभापति महोदय, ये गारंटी देंगे इस बात का कि
है, इसलिए कह रहा हूं मैं। सीधा प्रश्न है, सीधा प्रश्न है,
और इस पर हो गया,
अंतरराष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की
क्या सवाल राज्य में पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार वृद्धि हो रही है? वो कह मंत्री का जवाब है कि आंशिक रूप से स्वीकारात्मक। मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री जी ने खुद एक्सेप्ट किया कि रोज अखबार में देखते हैं कि पेट्रोल डीजल की कीमत बढ़ रही है, हम इस पर गौर करेंगे। संजोग से माननीय मुख्यमंत्री जी आ ही गए, इन्हीं के बयान को मैं कोट कर रहा हूं। जनता दरबार से निकलने पर इन्होंने पिछले सप्ताह ही कहा था कि हाँ, मैं अखबार में देखता हूं पेट्रोल डीजल की कीमत रोज बढ़ रही है, हम इस पर गौर करेंगे। और डिप्टी सी एम वाणिज्य कर मंत्री कह रहे हैं कि ये आंशिक रूप से स्वीकारात्मक है और उसके तर्क दे रहे हैं कि मार्च में, अप्रैल में दाम नहीं बढ़ा। फिर कह रहे हैं कि अप्रैल से लेकर आठ मई तक स्थिर रहा है। अरे बंगाल का चुनाव चल रहा था, वही तो एक अवसर होता है जब जनता को राहत मिलती है। उन दिनों जहां भी चुनाव हो पेट्रोल डीजल की कीमत नहीं बढ़ाई जाती है। इस तरह के जवाब का कोई मतलब नहीं है। फिर वो लिख रहे हैं कि उत्तर अस्वीकारात्मक है। दूसरा मेरा था, क्या है सही कि पेट्रोल डीजल की बढ़ी कीमतों में बड़ा योगदान राज्य सरकार द्वारा लिए जा रहे विभिन्न प्रकार के टैक्स का है? वो उसको अस्वीकार कर रहे हैं, मतलब आप कोई टैक्स नहीं लेते हैं या टैक्स के चलते कीमतें नहीं बढ़ी हैं। मेरा मानना है कि जो भी सरकार वैट या एक्साइज ड्यूटी लेती है, अगर केंद्र सरकार और बिहार सरकार, राज्य सरकार दोनों को हम मिला देते हैं तो लगभग पचास रुपए से ऊपर का टैक्स है प्रति लीटर पेट्रोल पर और अड़तालीस रुपए के करीब टैक्स है डीजल पर। ये दोनों सरकारों के टैक्स को हम जोड़ें तो इन टैक्सों में थोड़ा कटौती करने से ही तो कीमत कम होगी। अगर हमारी जवाबदेही जनता के प्रति है और हम खुद मानते हैं कि हाँ कीमत बढ़ रही है, लोगों की परेशानियां बढ़ रही हैं, तो उस पर उसका क्या उपाय हो सकता है? कच्चे तेल की कीमत हम नहीं कर सकते, कच्चे तेल की कीमत को बिहार सरकार या केंद्र सरकार कम नहीं कर सकती है, लेकिन जो टैक्स हम लेते हैं, जो एक्साइज ड्यूटी लेते हैं, वैट लेते हैं, उसमें कुछ कटौती करके कहीं ना कहीं उसमें लोगों को राहत दिलाने का काम तो हम कर सकते हैं। यह प्रश्न है, तो उसका कोई जवाब उन्होंने नहीं दिया है। और कई कई बातों में खाद्य पदार्थ और खाद्य साग सब्जी का कीमत, ट्रांसपोर्टेशन की भी कीमत बढ़ती है, उसका जवाब देखिए क्या लिखा गया है। अब तो डिप्टी सी एम साहब है नहीं यहाँ। खाद्य पदार्थ एवं साग सब्जी का महंगा होना कई बातों पर निर्भर करता है, जिनमें यातायात तथा माल का परिवहन भी एक कारण है। और सेकेंड लाइन में लिख रहे हैं, कीमतों में वृद्धि से खाद्य पदार्थ एवं साग सब्जी के मूल्य वृद्धि का कोई प्रमाण परिलक्षित नहीं हो रहा है। ये ऐसे जवाबों का क्या मतलब है, मैं ये जानना चाहता हूं। ये यही प्रश्न वही है कि आप जो हमने प्रश्न किया था उसका जवाब कहीं भी इन्होंने नहीं दिया।
पूछिए, प्रश्न पूछिए।
मैं सीधे ये कह रहा हूं कि जो टैक्स बिहार सरकार लेती है, क्या वो उन टैक्सों में कुछ कटौती करने का विचार रखती है ताकि राज्य के लोगों को पेट्रोल डीजल की कीमत कम हो? और जो कालाबाजारी हो रहा है पिछले छह महीने साल हो रहे हैं, मैंने नहीं देखा, नहीं पढ़ा, नहीं सुना कहीं कि बिहार में सरकार ने किसी भी कालाबाजारी को पकड़ा हो, जमाखोरी करने वालों को पकड़ा हो, कहीं छापामारी की गई हो। तो आखिर बाजार के ऊपर नियंत्रण कैसे होगा? मनमानी कीमतें में लोग कीमतों पे लोग सामान ले रहे हैं, लेने पर मजबूर कर दिया गया है। तो इन तमाम चीजों का जवाब मिलना चाहिए, वो जवाब नहीं है। तो ऐसे गंभीर मसले पर अगर टाल मटोल की बात होगी, परसों स्वास्थ्य मंत्री जी ऐसे कहते रहे कि नहीं किसी का ऑक्सीजन की कमी से मौत नहीं हुआ है, तो ऐसे ऐसे अव्यवहारिक बातें क्यों की जाती हैं सदन में, जो बिल्कुल ही नितांत सत्यता से बहुत दूर है। तो सरकार की भी जवाबदेही है, हमारी भी जवाबदेही है। तो जनता को कैसे राहत मिले लोकतंत्र में, ये महत्वपूर्ण चीज है। तो टैक्स में कमी होना चाहिए, महंगाई कम होनी चाहिए, उसके उपाय क्या है, कि क्या एक्शन प्लान है वो बताएं।
प्रश्न पूछिए ना, पूछिए पूछिए, हो गया।
मंत्री जी है ही नहीं, कौन जवाब देंगे मुझे ये भी पता नहीं है। इसका पूरा का जवाब कौन देंगे?
सरकार ने जवाब देती है, आप पूछिए, जवाब दे दीजिए
नहीं, जवाब इसका पूरा का जवाब नहीं होता, वही तो पूछ रहा हूं। नहीं नहीं वही पूछ, पॉइंट वाइज है ना। आपके आपके मंत्री जी ने दो पेज में लिखित जवाब दिया है, दो पृष्ठ में है, तो दो पृष्ठ में इस, तो पांच पांच प्रश्न के पूरक क्या होंगे?
इसके।
तो पूरक पूछिए ना इस पर, क्या पूरक चाहते हैं आप?
वही पूरक पूरक यही है कि सरकार क्यों कह रही है कि महंगाई नहीं बढ़ रही है, सरकार क्यों कह रही है कि पेट्रोल डीजल की कीमत नहीं बढ़ोतरी हुई है, सरकार क्यों कह रही है कि हमने कोई टैक्स नहीं ले रहे हैं, टैक्स के चलते कीमत नहीं बढ़ी है। ये ये कैसे जवाब है? यही तो पूरक है, यही पूरक क्या है? क्या नहीं टैक्स नहीं लेती है सरकार, बिहार सरकार टैक्स नहीं लेती है, केंद्र सरकार टैक्स नहीं लेती है।
चलिए ये अच्छा अच्छा पढ़िए, चलिए
आप सीधा प्रश्न है, टैक्स घटा रहे हैं कि नहीं घटा रहे?
है कि बढ़ने से थोड़ा सा आंशिक प्रभाव पड़ता है, लेकिन जनहित का कार्य कैसे होगा?
टैक्स घटाने पर बिहार सरकार, सुनिए सुनिए ना,
चलिए आगे बढ़िए।
सभापति महोदय,
एक प्रश्न पर
बिहार सरकार
का कार्य कैसे होगा?
इतना
सभापति महोदय,
बिहार सरकार टैक्स घटाने पर विचार
इतना समय नहीं दे दिया गया है।
सभापति महोदय,
कर रही है?
आप बैठिए
मैं सीधा प्रश्न है, टैक्स घटाने पर कोई विचार है कि नहीं है,
सभापति महोदय,
बैठिए।
वो बताइए।
सभापति महोदय, माननीय प्रश्नकर्ता ने अपने हिसाब से चीजों को पढ़ दिया। इनका प्रश्न है कि क्या यह सही है कि राज्य में पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार वृद्धि हो रही है, लगातार। प्रश्न का का सेकंड खंड देखिए सभापति महोदय, उसमें यह लिखा हुआ यह सही है कि राज्य में पेट्रोल और डीजल डीजल की कीमतों में वृद्धि हुई है, किंतु यह वृद्धि लगातार नहीं हो रही है। दिनांक सत्ताईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस से तेईस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से तीन मई दो हज़ार इक्कीस तक कीमतें स्थिर रही। तो आप कह रहे हैं लगातार वृद्धि हो रही है। सरकार का जो जवाब है उसका दूसरे खंड में उसकी निरंतरता के बारे में कहा गया है, डेट वाइज की निरंतरता इसमें कायम नहीं है। दूसरा जो मैं जितना सुन पाया, देख पाया, आपका जो प्रश्न है उसके अंतिम खंड में यह लिखा हुआ है, उसको आपने पढ़ा नहीं, जिसमें आप यह पूछ रहे हैं कि <clears throat> जो घ है कि सरकार यह बताएगी कि बिहार में प्रति लीटर कितना टैक्स लेती है और आम जनता को राहत पहुंचाने के उद्देश्य से क्या वो अपने टैक्सों में कटौती करेगी और नहीं तो क्यों। यह स्पष्ट रूप से सरकार ने कहा है कि पेट्रोल एवं डीजल की कीमतें वैश्विक बाजार में कच्चे तेल की कीमत से नियंत्रित होता है एवं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में लगातार वृद्धि हो रही है। ऐसी स्थिति में राज्य सरकार के टैक्स में कटौती किए जाने से डीजल एवं पेट्रोल की कीमतों में मामूली कमी अवश्य होगी, किंतु वैश्विक बाजार में कच्चे तेल की बढ़ रही कीमतों से टैक्स की कटौती का फायदा आम जनता को काफी अल्प अवधि के लिए उपलब्ध होगा। यह सरकार का यह भी जवाब है, इसको भी पढ़ देते ना।
ठीक, चलिए माननीय सदस्य श्री वीरेंद्र नारायण यादव।
महोदय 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 महोदय, यह विचित्र स्थिति है कि जवाब कोई मंत्री न देकर, विभागीय मंत्री न देकर कोई माननीय सदस्य काउंटर कर रहे हैं। एक एक नहीं, सुनिए सुनिए भाषण आ, आ, आपका भाषण सुनते रहे।
तो भाई आप आप तो भाषण दे रहे थे तो भाषण का जवाब दे दिए विधायक।
जवाब नहीं, अब इस इसमें इस
माननीय मुख्यमंत्री जी सुनिए, एक, एक सेकंड
माननीय मंत्री
जवाब में जो निहित है
महोदय महोदय
नहीं उपलब्ध है
इसको एक्सप्लेन किए।
माननीय मुख्यमंत्री सुनिए ना, माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वयं कहा है, स्वयं एक्सेप्ट किया है कि रोज अखबार में देखता हूं कि कीमत बढ़ रही है।
तो उस पर उस पर बोलने का क्या औचित्य था सभापति महोदय? ये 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 तो ये तो कार्य संचालन नियमावली के विपरीत है।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक्सेप्ट किया है और ये कह रहे
ठीक है, बैठिए, आगे आगे
कुछ नहीं है,
नहीं बढ़ा है, तो
बाद में
बातें दूर तक चली
ये ये तो तरीका
बाद में
जाएंगी।
नहीं है। अपने मुख्यमंत्री का तो फॉलो
चलिए।
सवाल
करिए।
माननीय सदस्य श्री नारायण
एक बार सुनिए, दूसरी बात जो लास्ट लास्ट
डिसइन्वेस्ट
वीरेंद्र नारायण यादव जी, माननीय सदस्य वीरेंद्र, ठीक है, बैठिए, आगे बात अब नहीं।
सुनिए ना, जो मान नीरज जी ने जो हमको कहा, एक सेकंड, नीरज जी ने जो लास्ट के बारे में कहा है, मैं मैं उसी पर जाना चाह रहा हूं कि जो सरकार कहती है कि छब्बीस परसेंट हम टैक्स देते हैं, सुन लीजिए क्या चालाकी है, और और पंद्रह रुपए पच्चीस पैसे करके उन्नीस रुपए कुछ है, इसमें जो ज्यादा होगा तो इसका क्या मतलब?
माननीय मंत्री वित्त विभाग, चलिए,
आप कम की बात क्यों नहीं करें? जनता को राहत देने के लिए कम वाला प्रोविजन को क्यों नहीं ऑप्ट करते हैं?
हाँ, इसमें इसमें भी जवाब दिया हुआ है
आप छब्बीस परसेंट टैक्स लेते हैं।
आप खाली अखबार में छपने के लिए बता भाषण दे रहे हैं, ये पूरक पूछ नहीं रहे हैं।
माननीय सदस्य। ठीक है, अब ये आगे बढ़ गई बात,
पूरक पूछेगा तो जवाब देंगे
सीधा सीधा
बात आगे बढ़
पूरक का।
पूरा कर, सुनिए
गई।
आप खाली छपने के लिए भाषण दे रहे हैं।
सुनिए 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 सुनिए,
पूरा जो सवाल है पूरे सदन में पड़ा हुआ है,
अब दूसरे प्रश्न का उत्तर,
आज ठीक है,
सदन में पड़ा है,
बैठिए,
ये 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 उत्तर ये उत्तर संतोषजनक नहीं है, ये उत्तर संतोषजनक नहीं है, ये असत्य
पूरे सदन के सदस्य देख रहे हैं, उसी पर चर्चा कर रहे हैं पिछले पांच मिनट से।
सभापति महोदय, ये गारंटी देंगे इस बात का कि
है, इसलिए कह रहा हूं मैं। सीधा प्रश्न है, सीधा प्रश्न है,
और इस पर हो गया,
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत नहीं बढ़ेगी कल?
क्या राज्य सरकार पेट्रोल डीजल पर अपनी कीमत जो टैक्स लेती है उसमें कटौती करेगी या नहीं?
ठीक।
इसका इसका उत्तर तो आपको दिया हुआ है, आप पूरा उत्तर दिया है। संप्रति राज्य में पेट्रोल पर कर की छब्बीस प्रतिशत या रुपए सोलह दशमलव पैंसठ प्रतिशत लीटर में जो अधिक हो, जबकि डीजल पर कर की दर उन्नीस प्रतिशत या रुपए में बारह दशमलव तैंतीस प्रति लीटर इससे अधिक हो के अनुसार लागू है। कोविड नाइन्टीन के कारण केवल आम जनजीवन ही नहीं बल्कि राज्य का व्यवसाय एवं उद्योग जगत भी इससे प्रभावित हुआ है। महामारी के इस दौर में राज्य का राजस्व संग्रह प्रभावित होने के बावजूद राज्य की जनता को चिकित्सा एवं अन्य राहत पहुंचाने के उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा कई प्रकार के कदम उठाए गए हैं। फलस्वरूप राज्य की वित्तीय घाटे पर अतिरिक्त भार भी पड़ा है। पेट्रोल एवं डीजल के कर की दरों में कम किए जाने से लोक कल्याण के द्वारा चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाएं प्रभावित होगी। पेट्रोल एवं डीजल की कीमतें व्यावसायिक बाजार में कच्चे तेल की कीमतों से नियंत्रित होती है एवं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में लगातार वृद्धि हो रही है।
ऐसी स्थिति में राज्य सरकार के टैक्स में कटौती किए जाने से डीजल एवं पेट्रोल कीमत में मामूली कमी होगी, किंतु व्यावसायिक बाजार के कच्चे तेल की बढ़ रही कीमतों से टैक्स की कटौती का फायदा आम जनता को काफी अल्प अवधि के लिए उपलब्ध होगा। स्पष्ट तो जवाब है, तो जवाब आप
ठीक है, आगे बढ़िए, आगे।
यही तो मैं जानना चाह रहा हूं कि आ, आप इसका मतलब सरकार टैक्स में कमी नहीं करेगी।
मान माने आप अब इस पर चर्चा नहीं होगी, इतना कोई बात नहीं हो रहा है, इस पर बात नहीं हो रहा है।
मैं मैं एक मैं एक सबमिशन ए, एक कोई बात नहीं, मैं एक सबमिशन कर रहा हूं, चूंकि संजोग से माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, इनका बयान मैंने देखा, इन्होंने खुद कहा कीमत बढ़ रही है, हम इस पर गौर नहीं किए।
हाँ।
क्या मुख्यमंत्री जी इस पर गौर करेंगे क्या?